Hi guys, welcome back to Class of Learning, तैयार ही चल रही है, almost हर बच्चे ने आप B&T पूसको होना शुगर दिया, और आप टाइम आगे है कि हमें पढ़ना शुगर दिया, there are lots of students, those have queries, कि sir, ये concept clear नहीं हो रहा है, sir, यहाँ पे इस सीज के questions, please बताएगे, so that we can work it out, तो आज मैं यहाँ आपका दोस्त, आपके साथ, आपके लिए कुछ questions, seriously, वो रहे questions, जो paper के लिए बहुत जादा expected है, for the computer science, अब जिन बच्चों के computer science, एक main paper में ले रहा है, उनको कौन-कौन से question करने है, अब यहाँ में depend करते हैं कि sir, कौन-कौन से बच्चे वीडियो देखे तो almost हो सारे बच्चे जिनों हैं B.E.D. में computer science किया हुआ है, wherever you are guys, O.E.B. University आपकी computer science में course content almost same, almost same, अगर मैं mention कहता हूँ तो यहाँ पे North Indian University, Krushetra, Sir, हमाई बस मालेशी दैनानग University, चोदिर देविलार, यहाँ बहुत तरूर चोदिर रन्वी सिंग University, तो course content same है, तो यह questions आपको reload करने, आपने का हम इन questions को कैसे करें, करने का तरीका क्या होगा, paper का format सर दुबारा जा लेते हैं, 80 नमड़ा paper है, पहला question short note हो रहा है, जो 4 question attempt करने होंगे में short note में, उसके 60 नमड़ के 4 question है, word limit के लिए रहें, क्या हो भी, यह मैं हर वीडियो में बता चुका तो class को शुरू करने से पहले दुबारा से discuss करते हैं, जो लोगो इस वीडियो को पहली बाद रिखने हैं, यार एक काम करना, वीडियो class को रिखना है, और साथ में एक रेजियो पैन ले रहो, आप इन वीडियो को लोगो पहले pen और note को, हाथ में को, क्योंकि आप वो सारे question लिखने वाले हो, जो मैं बताने वाला हूँ, वो सारे के सारे question आपको on-tip करने हैं, इन सब answers को अगर चाहिए हो, तो आप मेरे notes भी ले सबने हैं, लेकि notes as a YouTube videos free नहीं हैं, sorry, you have to pay for the notes, आपने का sir कैसे तयाली करने हैं, करने का क्या तरीका होगा, answer कैसे लिखने हैं, इसके लिखे लिए वीडियो डालो, हाँ, यह मैंने सुन लिखने हैं, वा सोच भी चुप हो, और मैंने जदी डाने वानाओ कि आप पेपर में कैसे इदने हो हैं, अब यहाँ से शुरू करते हैं, questions को तो, let's start at the class, the first question जो हमाई दिमाह में आता है, वो question आपने आपने चाह question लिखे रहे है, explain OCR, OMR, BCR, MICR, मैं चाहँ को इनके expression यहीं पर दे सकता हूँ, लेकिन उससे यह आपको टाइम ख्राव हो जाएगा, जो आपको यूज करता है, तो यह short note है, सिर्व हमें explain करता है, and go on, इनका users के competitors में कैसे deal करेंगे, यह हमें जानना है, again I am repeating this question, explain OCR, OMR, BCR, and M-I-C-R, इसको लिखने दो बाला, जाना है, the second one, step to save our document, what are the steps to save our document, a document को save करना है, I am going to say word पर गया, word पर जाकर, click कर आपको रहे expression नहीं दे रहे है, आपको, लेकिन बताओ, यहाँ आपको पोस्टर्स बताने साले, steps to save our document, then, what is micro TT, क्या है micro TT, हाल बच्चा आपकी में संच इसकी बात कर रहे है, यह micro teaching lesson plan, pedagogy, go on tip कर ले, यह confirm है कि paper में आ नहीं वले है, then, next one, digital signature, what do you mean, digital signature, note देखा होगा, note पे sign होता है, हमाई गवर्णर भी, वो digital signature है, सब के लिए भी होता है, जितने प्रेंट होता है, जितने होता है, अपने होता है, तो आपने का digital signature क्या है, कै कैसे define करते है, वो बताना होगा, problem solving method, what do you mean problem solving method, demonstrating method भी कहा सता हूँ, problem solving की बात के मैंने, तो यहाँ problem solving method क्या है, वो बताना में, मोबाईल लर्निंग, सर यह अब ट्रेंग में है, मोबाईल लर्निंग, हम सब मोबाईल लर्निंग के धुरूपड रहे है, मेरे maximum viewers throughout India, इंडिया के बाहर भी, मोबाईल के थू ही मेरे वीडियो करे थे, even you guys are really watching the maximum time of videos through your मोबाईल, तो मोबाईल लर्निंग है, क्या concept है, कैसे समझेंगे, उसको define करना है, come up to the next one, lesson planning, lesson planning, lesson planning क्या है, उसके steps वो हमें बताने, come up to the next question, achievement test, say achievement test क्या होता है, what an achievement test, objective test भी होता है, कई चीज़ा आदे, जितको दिमार में रखना है, और explain करना है, in it is, time to move to the unit one, so the unit one की बात आ गई, तो सब हम लॉंग कुरूशन की बात करें तो पहला question, what are the general aims and objectives of teaching computer science, इसको यहां लिख लो या, किसी ने किसी मौम में ही question होगा, या तो short question में, या main question में, या घुमांके पर ये question कंधम पर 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 होने वाला है, what are the general aims and objectives of teaching computer science, हमें ध्यान रखना है, इसकी option में हम दिया है, explain bloom taxonomy, as a told you earlier, कि आप bloom taxonomy को कोशिन आते ही आता है, जो हिंदी में कोशिन के students हैं, हिंदी वीडियों पढ़ते हैं, उनको हमें अपनी best question करता हैं, हिंदी में नहीं बहुते हैं, मैं अपनी best question करता हैं, हिंदी में explain कर पहूँ, तो guys, please matter करो कि कुछ चीज़े हैं, जो हिंदी में रि come up to the next question, can I explain the various types of computers, sir explain the various types of computers and distinguish between human being and computer, sir इनमें फर्क बताना है, human being क्या है, और computers में फर्क है, पहले computers कितिन तरह क्यों तेरे बताएं के, fit difference between computers and human beings, choice में तो question दिया है, what is operating system, यह operating system आपको short note में विसलता है, तो please इसको त्यार खलना, operating system, networking, क्या है, networking, कैसे काम करती है, यहाना लग उठी नदा, operating system इसको detainment दना है, come up to unit 2, unit 2, question 1, question 4, sorry, what are the various types of questions that should be asked in teaching, learning process to make more effective, so, कौन से question हों जी जो पूछे जान जी, ता कि हम teaching learning process को और interesting मना पाएं, और teaching learning experience को और बढ़ी आपाएं, तो कौन सा process हों आद लिए, next one, what is the demonstrative method of education, say, demonstrating method of education, क्योंदा है, demonstrating method of education, याद हो, types of teaching method of teaching, demonstrating, lecture, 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 demonstrative, उसके changes खाएं हो, सारे बता नहीं है, तो यहाँ question हो, what is the demonstrative method of education, what is merits and demerits, तो इसको लिख रहे हैं याँ, यह important है, question of five, explain the role of computer science teacher, इस question को please, अच्छे से करें, मैं बार बार एपीड नहीं करता हुआ, मैंने बार एपीड नहीं करता हुआ, मैंने बार एपन लिख दिया, इसी कोश्म में लिखें मैं नहीं, explain the role of computer science teacher, in problem solving method, सब problem solving method में, computer teacher का रोल के है, वो कैसे deal करता है, उसको आपने explain करना है, पूरा पूरा एक schedule form करके आप उस answer लिखेंगे, and then move on to next one, make a lesson plan of PG computer for students, अब यहाँ पर वो आपको एक data file create करने कह सकता है, आपको वो सकता है कि आप कैसे चीज़ों को assign करोगे, आप Microsoft computer में जाके PowerPoint कह सकता है, यह भी पूसकता है, जो lesson plan में आए बोलेगा तो आपको कोई भी कोशिक दे सकता है, जिसको आपको रोग कम दें, come to the next question, unit बदल लिए हमारी, हमारे पास unit third पर आगे है, हमारे पास सिर्प इसके तर कोशिक पान में choice देगी थी, question six, unit third, what is the need of test looks, test books ली बात कियाती है, तो इस question को हम अवाइड करते हैं, हम पढ़ते नहीं है, test books बगार है, कोई फाइदा नहीं पढ़नेगा, यह जो question हम छोड़ते हैं, यह छोड़ते हैं कि छोड़तो, असान सा है, यह question बढ़ते हैं, तो इसको तयारी करो, कह रहा है, what I repeat, do you mean for the need of the test books, what are the policy guidance, for selecting a new test book, क्या policy guidance हुए है, test book को select करते हुए हमें, क्या क्या था नहीं आ नहीं जी, उसके printing matrix का cover, the content that was being in the test books, कैसे pleasant किया गया है, क्या explain कहर रहा है पूरा या नहीं कहर रहा है, सभ्यान आखना है, choice में question है, what do you mean by designing of a computer library, say computer library design करने है, we need to design a computer library, अब computer library को design करना है, तो क्या क्या था नहीं जी मामची, कैसे हम उन्हें highlight करेंगे, then how will you manage a computer library, आप ए computer library को manage कैसे करोगे, तो पहले computer library क्या है, और उसको manage कैसे करेंगे, साही जी मामची, then what do you mean by pedagogy analysis, do this question, add priorities, सबसे पहले क्याने कोशन में कोशन होना जी, यह यादखना आप, what do you mean by pedagogy analysis, pedagogy analysis क्या है, उसको explain करें, now what are the principles involved behind its analysis, कौन कौन से principle है, जो इसके पीछे हैं, वो सारे के सारे mention करने हैं, control D, यहाँ पर हर चीज़ highlight करें, backspace कैसे यूज करते हैं, यह सारी चीज़े, हमें in a flow, first the command, परे command लिखेंगे, उसके explanation, कैसे रोड़ करना वो बताएंगे, और choice में दिया हुआ है, define the concept of evaluation, यह evaluation को छोड़ना नहीं आ है, what is the concept of evaluation, in content with field of education, without characteristics, with this characteristics, तो इसके evaluation क्या है, कैसे deal करते हैं, इसके characteristics को कैसे highlight करना है, क्वोन सी चीज़ें बता नहीं है, यह दिमान में में मता, आप कैसे answer को पैजर करते हो, in a perfect manner, you guys need to explain everything, और explain करते हैं हमारी image हैंना मता बताते हों, answer कैसे लिख रहे हैं, उन चीज़ उधान रहना है, come to the very last version of this class, what is the role of diagnostic and remedial teaching, सरे diagnostic and remedial teaching क्या है, इसको explain करो, इसका uses क्या है, कैसे explain करते हैं, किन किन चीज़ों को दिमार में रखना है, at the time of explaining these two, diagnostic and remedial teaching, अब मेरी आप से इससे को सिर्फ एक request है, कि आप लोग इन answers को लिखने की practice कर लेएं, last moment, please don't leave these, last moment, last moment कुछ नहीं होने वाला, last moment कोई काम नहीं होगा, तो इन question को first priority में, जो register maintain करें या बनाने वाले हो, उसमें सबसे पहले सारे questions और करना, उसके आप जो आपका दिल करता है वो गरो या, but please don't forget to do these questions at your priorities, till then, देखते हो अच्छा रखे तो like करो, subscribe करो, share करो ताकि बाग की भी देख पाया, ठीक है, वीडियोस तो बनती रहेंगी, लेकिन फायदाता है जब आप वीडियोस वो follow हो, मिलते हैं जदी नई वीडियो के साथ आपके लिए,